दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसका सर पे कितना जो कि छोटा छोटा बाल हर जगह निकल रहा है। ये दोस्तों मैं अपना मोबाइल का फ्लैश लाइट ऑन करके लिया हूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि एक हमारे नज़दीकी का दोस्त है और उनका दोस्तों ये Neo Hair Lotion से किस तरह का Result आया है, वो भी ज़्यादा दिन नहीं हुआ दोस्तों, बस 40 दिन हुआ है। तो आपको अभी मैं पूरा दिखाऊंगा, इस वीडियो में पूरा लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। 35 का एज है तकरीबन दोस्तों, मगर उसका डोनर एरिया बिल्कुल 70-80 साल का बुढ़ा के जैसा है, यानी कि बिल्कुल डोनर एरिया उसका ख़त्म है दोस्तों। और उसका ऊपर का जो स्किन है दोस्तों बिल्कुल सफ़ेद है, कहीं पे कोई बाल का निशान जैसा नज़र नहीं आ रहा था। आज के इस वीडियो में दोस्तों पूरा आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों को दोस्तों पता होगा तकरीबन 8-9 महीना से मैं Neo Hair Lotion इस्तेमाल कर रहा हूँ और मेरा Result उतना खास नहीं आया है, मगर वो हमेशा मेरा Result के बारे में पूछते रहता था और देखते रहता था। उसका कहना है कि मेरा जो कि पहले से कंडीशन अच्छा है, यानी कि बाल बहुत सारा आया है, बस वो बाल जो कि पतला है, मोटा नहीं हो रहा है। Neo Hair Lotion इस्तेमाल करने के लिए मुझसे पूछ रहा था दोस्तों, मगर उसको जो है कि मुझे खुद यकीन नहीं हो रहा था, क्योंकि दोस्तों उसका बिल्कुल सपाट था, बिल्कुल जो कि 8-9 ग्रेड का Baldness था दोस्तों। उसका कहना था दोस्तों कि मैं ट्रांसप्लांट भी नहीं करा सकता हूँ क्योंकि मेरा डोनर एरिया बिल्कुल कम है, बिल्कुल जो है कि मेरा डोनर एरिया में बाल नहीं है और जो कि मैं ट्रांसप्लांट भी नहीं करा सकता हूँ, तो मैं जो कि ट्राई करना चाहता हूँ। तो मैंने बोला दोस्तों ठीक है, आपको ट्राई करना, आप ट्राई कर सकते हो, मगर जो कि आपका बिल्कुल ये स्किन में कहीं कोई फॉलिकल्स नाम का चीज़ ही नहीं है। जैसे कि नॉर्मली लोग का फॉलिकल्स होता है, यानी कि छोटा छोटा गड्ढा जैसा जो नज़र आता है उसका, तो वो भी नज़र नहीं आता, बिल्कुल सपाट था, यानी कि प्लेन था दोस्तों। तो मैंने बोला ठीक है, आप भी ट्राई करके देख सकते हो, आप जो कि ट्राई करो। आज दोस्तों 40 दिन हो चुका है और उसको मैंने जब ध्यान से देखा हूँ दोस्तों तो मैं उसका फ़ोटो भी लिया हूँ। जैसा कि दोस्तों आपको पहले मैं उसका पुराना फ़ोटो दिखा देता हूँ। इस तस्वीर में दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह का उसका चमक रहा है, कहीं पे कोई बाल वगैरह का निशान नहीं है। और दोस्तों उसका जो है कि आपको मैं डोनर एरिया भी दिखा देता हूँ। ये डोनर एरिया यानी कि पीछे का बाल देख सकते हैं, इतना ज़्यादा किसी का भी Baldness नहीं होता, इतना नीचे तक किसी का भी जल्दी बाल नहीं जाता है। ये 70-80 साल का एज में भी बहुत सारा लोगों को इससे ज़्यादा ही रहता है, कि इससे कम नहीं रहता है। इनका जो कि 35 साल का एज में इतना ज़्यादा जो कि बाल नीचे चला गया, यानी कि डोनर एरिया भी बिल्कुल खाली हो गया है, तो ये ट्रांसप्लांट भी बिल्कुल नहीं कर सकता है दोस्तों। इस वीडियो में दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसका सर पे कितना जो कि छोटा छोटा बाल हर जगह निकल रहा है। ये दोस्तों मैं अपना मोबाइल का फ्लैश लाइट ऑन करके लिया हूँ। अपना मोबाइल से दोस्तों फ्लैश ऑन करके इसका जो रिकॉर्डिंग किया हूँ, इसमें आप देख सकते हैं। जबकि जो पतला बारीक बाल है वो फ्लैश लाइट में उतना नज़र नहीं आता, मगर फिर भी आप देख सकते हैं कितना सारा बाल नज़र आ रहा है, जबकि इसका पहले पूरा सपाट था, बिल्कुल कहीं कुछ नहीं था। अभी छोटा छोटा बहुत सारा बाल आया। इतना देखने के बाद ये वीडियो में रिकॉर्ड करके उसको भी दिखा दिया, वो बहुत ही खुश हुआ दोस्तों। उसका तकरीबन 40 दिन हुआ, ज़्यादा दिन नहीं हुआ।
और 40 दिन में दोस्तों इस तरह का Result आया, बहुत ही अमेजिंग Result आया। जबकि हम लोग दोस्तों सात आठ महीना नौ महीना हो चुका है तकरीबन, हम लोग दोस्तों आठ नौ महीना से इस्तेमाल कर रहे हैं, फिर भी अभी भी बाल पतला ही है, मोटा नहीं हो रहा। मगर इस आदमी का दोस्तों इतना कम समय में जिसका पूरा प्लेन सीट था, बिल्कुल जी सपाट था दोस्तों, इसका जो कि इतना ज़्यादा बाल आना स्टार्ट हो गया है। तो इस आदमी का दोस्तों मुझे लग रहा है कि बहुत ही अच्छा असर कर रहा है, बहुत ही फास्ट असर कर रहा है, क्योंकि 40 दिन में दोस्तों इतना बाल नज़र आने लगा है। जिसका सर पे दोस्तों चमड़ी छोड़ के कहीं कुछ नहीं था, उसका जो कि इस तरह का कंडीशन अभी हो गया है। पूरा हेड कवर हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, मैंने इसको यूज करने का तरीका पूछा दोस्तों, ये अभी बोल रहा है कि मैं एक टाइम ही रात को यूज़ करता हूँ और एक टाइम ही डर्मा रोलर इस्तेमाल करता हूँ। मैंने इसको बोला दोस्तों दो टाइम इस्तेमाल करने के लिए, क्योंकि इसका बिल्कुल सपाट है। दो टाइम अगर ये Neo Hair Lotion इस्तेमाल नहीं करेगा तो कम्प्लीटली बाल नहीं आ सकता, मगर ये फिर भी एक ही टाइम इस्तेमाल कर रहा। कुछ दिन ये दो टाइम इस्तेमाल किया था, इसका कहना है कि अभी मैं एक ही टाइम इस्तेमाल कर रहा हूँ। इससे दोस्तों ये प्रूव होता है कि जिनका सर पे कुछ नहीं है, बिल्कुल भी कुछ नहीं है, उसका भी बाल आ सकता है। और जिसका डीएचटी लेवल यानी कि लो है, अगर डीएचटी की वजह से पूरा बाल ख़त्म हो गया है और उसका डीएचटी लेवल थोड़ा लो है, तो ये डीएचटी को ब्लॉक करने में अगर कामयाब हो जाता है तो उसका बाल ग्रो हो जाता है। अगर इस तरह का Result आता है ऐसे लोगों में जिनका जो कि कोई उम्मीद नहीं है दोस्तों, जो ट्रांसप्लांट भी नहीं करा सकता है, तो देख के बहुत ही अच्छा लगता है। यानी कि जिसका Baldness का जो लोग शिकार है वो जो कि ट्राई कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को पसंद आया होगा और जो लोग अभी इस्तेमाल कर रहे हैं, जिन लोगों का इसके जैसा कंडीशन है, उन लोगों को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिला होगा। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।